हरियाणा में हिसार जिले के syahdva गांव में किसान जयपाल की बॉडी अभी भी कुएं में ही फंसी है। सेना और एन डी आर एफ के जवान रात को दो बार बॉडी के पास थे, लेकिन दोनों ही बार ऊपर से मिट्टी गिरने से बॉडी दब गई। फिलहाल किसान डेढ़ दो क्विंटल मिट्टी के नीचे फंसा है। दिक्कत ये आ रही कि कुएं में गिरी ईंटों को निकालने के लिए खुदाई में जोर लगाया जाता है तो ऊपर से मिट्टी आ जाती है। जवानों के दबने का खतरा भी हर समय बना रहता है। अब खुदाई का काम दोबारा शुरू हो गया है। कुएं के तीन ओर से मिट्टी को पूरी तरह से हटाकर जवान अंदर जाएंगे। दोपहर ढाई बजे तक मिट्टी हटाकर नीचे जाने का टारगेट सेना एन डी आर एफ ने तय किया है। syahdva गांव में मौत के कुएं में मंगलवार रात को ग्यारह बजे के करीब और, और फिर बुधवार सुबह पौने तीन बजे के करीब मिट्टी गिर गई। सुबह पौने तीन बजे के करीब ये हादसा तब हुआ जबकि सेना और एन डी आर एफ के जवान किसान जयपाल हुड्डा की बॉडी के पास पहुंचकर हाथ से मिट्टी हटाने में लगे थे। कुएं में रजवाहे की तरफ से मिट्टी की थेह गिरी है। इस दौरान कुएं में नीचे काम कर रहे जवानों को भी मुश्किल से बाहर निकाला जा सका है। इस बीच जयपाल का शव सड़ने लगा है। उसमें से उठ रही बदबू की वजह से कुएं में काम करने के लिए उतरे सेना और एन डी आर एफ के जवानों को बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। वहीं एक पोकलेन मशीन भी खराब हो गई है। आपको बता दें, किसान जयपाल हुड्डा को कुएं में फंसे हुए बहत्तर घंटे से ऊपर हो गए हैं। मिट्टी और ईंटों से दबने से उसकी मौत हो चुकी है। शरीर पानी में होने के कारण फूला हुआ था। किसान को निकालने के लिए सेना और एन डी आर एफ की टीम करीब बासठ घंटे से रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी हुई थी। अभी भी उसकी बॉडी नहीं निकल पाई है।